प्राचीन समय की बात है, मेहंदीपुर नाम के एक गाँव में मोहन नाम का एक गरीब लड़का रहता था। वह बहुत ही ज़्यादा मेहनती था। बचपन में ही उसके माता पिता गुजर गए थे। मोहन की इकलौती बहन थी रेशमा, जिससे मोहन बहुत ज़्यादा प्यार करता था। मोहन चाहता था कि चाहे मुझे कितनी भी मेहनत करनी पड़े, परंतु मेरी बहन एक दिन ऑफिसर ज़रूर बनेगी। मोहन की बहन बचपन से ही पढ़ने में बहुत होशियार थी। मोहन चाहता था कि उसकी बहन बड़ी होकर ऑफिसर बने और उसका नाम रोशन करे। इसी कारण मोहन खेतों में दिन रात काम करता और अच्छे पैसे कमाता, जिससे वो अपना और अपनी बहन का खर्चा चलाता। मोहन के माता पिता के गुजर जाने के बाद रेशमा का एक ही सहारा था, वो था मोहन। इधर घर में रेशमा भी चुलबुली बहुत ही एक अच्छी लड़की थी। वो पढ़ने में बहुत होशियार थी। अगर हम उसे ब्यूटी विद ब्रेन कहें तो ज़्यादा नहीं होगा। रेशमा जितनी ज़्यादा सुंदर थी, उससे ज़्यादा उसकी बुद्धि सुंदर थी। रेशमा पढ़ने में बहुत होशियार थी और वो अपने भाई से भी बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। वो हमेशा सोचती थी कि मेरे भाई को जो सुख नहीं मिला, उन्हें वो सुख मैं दूँगी। रेशमा अपने भाई के बारे में ही सोचती रहती थी। वो सोचती थी कि मैं बड़ी हो जाऊँगी तो मेरे भाई के लिए मैं बहुत कुछ करूँगी, उन्हें एक मोटर गाड़ी दिलाऊँगी जिससे उन्हें खेत में जाने पे तकलीफ़ नहीं होगी और शहर में काम से जाने में भी तकलीफ़ नहीं होगी। ऐसा सोचते हुए रेशमा इधर से उधर घूमती है और अपने भाई के लिए हज़ारों सपने अपने आँखों में संजोए रखती है और सोचती है कि मैं एक दिन बड़ी ऑफिसर बन के घर में फ्रिज, टीवी, कूलर जो सामान्य चीज़ें होती है वो सभी भैया के लिए ला दूँगी, जिससे भैया को भी कोई दिक्कत नहीं हुआ करेगी और भैया भी अपना अच्छे से ज़िंदगी निकालेंगे। रेशमा सोच में बहुत ही अच्छी लड़की थी। वो बहुत ही नेक लड़की थी। वो हमेशा अपने भाई के बारे में सोचती रहती थी और वो पढ़ाई भी बहुत अच्छे से करती थी। वो अपनी कक्षा की मॉनिटर थी। स्कूल में रोहन रेशमा का क्लासमेट था। रोहन बहुत ही बिगड़ा हुआ था, जबकि उसके पिता बहुत ही ईमानदार और धनवान थे। एक दिन रोहन के पिता रेशमा को मिलते हैं और वो रोहन के बारे में पूछने लगते हैं और कहते हैं, बेटी तुम वही हो जो क्लास में हमेशा फर्स्ट आती हो? रेशमा उत्तर देती है, हाँ मैं वही हूँ। उसके पिता रोहन के बारे में पूछते हैं। तब रेशमा सारा पर्चा खोल के रख देती है। रेशमा कहती है कि अंकल, रोहन न तो पढ़ाई करता है और न कक्षा अटेंड करता है। वो हमेशा क्लास में से गायब रहता है और अपने दोस्तों के साथ मूवी देखने चला जाता है।
ये सब बातें सुन रोहन के पिता को बहुत गुस्सा आता है और रोहन को भी इस बात का समझ में आ जाता है कि ये बातें सारी रेशमा ने कही है पिताजी से। रोहन रेशमा से बदला लेने के लिए षड्यंत्र रचता है और रोहन उसके भाई के पास जाता है। मोहन जब खेत में काम कर रहा होता है तो वहाँ रोहन आता है और रोहन मोहन से कहता है, भाई भैया मैं आपसे कैसे कहूँ, आप तो मेरे बड़े भाई जैसे हैं, लेकिन मुझे आपसे बोलना ही पड़ेगा। आप इतनी मेहनत करते हैं, इतने अच्छे से खेती करते हैं अपनी बहन को पढ़ाने के लिए, परंतु आपकी बहन वहाँ क्या कर रही है स्कूल में आपको नहीं पता। पहले तो मोहन ये बातें सुन के बहुत ही ज़्यादा अचंभित हो जाता है। फिर रोहन बोलता है कि भैया अगर आपको मेरी बात पे विश्वास न हो तो आप स्कूल में दो बजे देख सकते हैं कल आकर जब छुट्टी होती है कि वो वहाँ क्या करती है। अब कहीं ना कहीं मोहन के दिमाग में उसकी बहन के लिए शक घुल गया था। इधर रोहन स्कूल में आकर जिन दो फ्रेंड्स लोगों को मूवी दिखाने ले जाता था, वो दोनों फ्रेंड रोहन से कहने लगे कि हमें मूवी दिखाओ। रोहन कहता है, अगर तुम्हें मूवी देखनी है तो तुम्हें मेरा एक काम करना होगा जो कि बहुत ही ज़्यादा आसान है। जो मैं कहूँ, जैसा मैं कहूँ वैसा तुम्हें करना होगा। अगर तुमने ऐसा किया तभी तुम्हें मूवी दिखाने के लिए मैं लेकर जाऊँगा और तभी तुम्हें मैं अच्छा अच्छा खाना खिलाऊँगा। बोलो, क्या तुम दोनों को मेरी बातें मंजूर हैं? ऐसा सुनकर वो दोनों दोस्त हाँ कह देते हैं। उसमें से एक दोस्त पिंटू रेशमा के पास जाता है और वो रेशमा से कहने लगता है, रेशमा तुम्हें पता है तुम्हारा भाई कितनी मेहनत करता है तुम्हारे लिए, और मेरे पास एक ट्रिक है जिससे कि तुम्हारे भाई की तुम हेल्प कर सकती हो। वो दिन रात खेती करता है लेकिन फिर भी उसकी फसल एक साल में उगती है। कल ही मेरे पापा शहर से आए हैं और अच्छी खाद और उर्वरा लेकर आए हैं जिससे कि एक साल की खेती छः महीने के अंदर हो सकती है। अगर तुम मेरे साथ मेरे पिताजी के फार्म हाउस पर चलोगी तो वहाँ से वो उर्वरा और जो खाद है वो मैं तुम्हें दे दूँगा। इसके बदले तुम्हें मेरा मैथ का काम करना होगा, क्योंकि मुझे पता है तुम कक्षा में सबसे होशियार लड़की हो और तुम मेरा काम करने से मना नहीं करोगी, क्योंकि मैं इसके बदले तुम्हें खाद दूँगा। रेशमा एक भोली भाली लड़की होती है, वो सीधी सादी होती है, वो सरल स्वभाव में आकर पिंटू की बातों में आ जाती है। इधर मोहन जो रेशमा का भाई था, उसके दिमाग में रोहन ने शक डाल दिया था, इसलिए वो रेशमा की जासूसी करने के लिए उसके स्कूल में आता है कि रेशमा क्या करती है। और इधर पिंटू उससे कहता है रेशमा से कि तुम दो बजे आज मेरे साथ मेरे पिताजी के फार्म हाउस पर चलो। ये सब मोहन छुप के देख रहा होता है और मोहन पीछे पीछे जाता है, परंतु मोहन सोचता है कि ये सब रेशमा क्या कर रही है, मैंने तो ऐसा कभी सोचा भी नहीं था कि रेशमा इतना धोखा दे सकती है मुझे। ऐसी बातें सोचते हुए मोहन बेचारा सीधा और सरल स्वभाव का व्यक्ति था, वो सीधा रेशमा के पीछा करने की बजाय घर चला जाता है और इसी बात को सोचता रहता है कि अब मेरा क्या होगा, मेरी मेहनत का क्या होगा। ऐसा सोचते हुए मोहन घर चला जाता है। कुछ ही देर बाद रेशमा भी घर पहुँच जाती है। थोड़ा समय निकलता है, फिर हम देखते हैं कि रेशमा की एक फ्रेंड पिंकी वहाँ आ जाती है। पिंकी मोहन से कहती है, भैया रेशमा दिखाई नहीं दे रही, रेशमा कहाँ गई है? इतना सुन मोहन कहता है, रेशमा आम के पेड़ के नीचे बैठी है, अगर तुम्हें रेशमा से मिलना है, बात करनी है तो तुम आम के पेड़ के नीचे जाओ। इतना कह के मोहन मनी मन सोचता है कि अब मैं पिंकी और रेशमा की बातें सुनूंगा, ये दोनों क्या बातें करती हैं। हालांकि ऐसा मोहन नहीं चाहता, पर कहीं ना कहीं रोहन ने उसके दिमाग में शक घोल दिया होता है। इसलिए मोहन सोचता है कि अब मैं इन दोनों की बातें छुपके से सुनूंगा। इधर पिंकी मोहन से बाय कहकर वहाँ से चली जाती है और वह रेशमा को देखने लगती है। मोहन मनी मन खुश होता है, हालांकि वो ऐसा नहीं चाहता, पर वो अब इन दोनों की बातें छुप कर सुन रहा होता है। वह ये देखना चाहता है कि रेशमा और पिंकी आपस में क्या बातें करती हैं। इधर हम कुछ ही समय बाद देखते हैं कि पिंकी आम के पेड़ के नीचे बैठी हुई रेशमा के पास पहुंचती है। पिंकी रेशमा से पूछती है, रेशमा आज छुट्टी में तुम पिंटू के साथ कहाँ जा रही थी? तब रेशमा ये सुनकर कहती है, पिंकी मैं तो पिंटू के साथ उसके फार्म हाउस पर जा रही थी, क्योंकि मुझे पिंटू ने कहा अगर तुम मेरे मैथ का काम कर दोगी तो मैं तुम्हें इसके बदले खाद और उर्वरा दूंगा, जिससे कि तुम्हारे भाई की खेती में हेल्प हो सकेगी। उसकी ये बातें सुन के मुझे लगा कि मुझे उसका गणित का काम कर देना चाहिए। मुझे करना ही तो बस मैथ का काम था। मैथ के काम को करके मुझे उसके बदले खाद और उर्वरा मिल रही थी, जिसके बदले मैं अपने भाई की मदद कर सकती थी। बस फिर क्या था, मैं पिंटू के साथ चल निकली। पिंटू ने मुझसे दो बजे का कहा था कि जब छुट्टी हो जाएगी तब मैं तुम्हें लेकर मेरे पिताजी के फार्म हाउस पे जाऊंगा। मैं अपने भैया के लिए खाद लेने गई थी।
इतनी बातें सुन मोहन वहाँ आ जाता है। मोहन के आंसू आ जाते हैं। मोहन अपनी बहन से माफ़ी मांगने लगता है। मोहन कहता है, मेरी बहन मुझे माफ़ कर दो, मेरे दिमाग में रोहन ने बहुत गलत शक डाल दिया था तुम्हें लेकर, इसलिए मैं तुम्हें गलत समझ रहा था। मोहन घुटनों के बल बैठ जाता है और अपनी बहन से माफ़ी मांगने लगता है। रेशमा कहती है, अरे भैया ये आप क्या कर रहे हैं, रोहन तो बहुत बिगड़ा हुआ लड़का है। एक दिन उसके पिताजी ने मुझसे रोहन के बारे में पूछा था, हो सकता है वो उसी बात का हमसे बदला ले रहा हो। मोहन को यहाँ बहुत गुस्सा आता है। यह सब सुनकर मोहन अपनी बहन को लेकर उसके पिताजी के घर जाता है ताकि वो रोहन की सारी बातें उसके पिताजी को बता सके। जैसे ही मोहन रोहन के घर पहुंचता है, रोहन का सारा चिट्ठा खोलकर वो उसके पिताजी के सामने रख देता है। उसके पिताजी बहुत ईमानदार थे और बहुत धनवान भी थे, परंतु फिर भी ईमानदारी उनके खून में बसी हुई थी, जबकि रोहन जस्ट उनके उलट था। मोहन की बात सुनकर उसके पिता कहते हैं, बेटा तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, ये बिल्कुल नालायक है, ये पढ़ाई भी नहीं करता और ये मेरी संपत्ति पे ऐश करना चाहता है। आज के बाद इसका स्कूल जाना बंद, इसका खाना पीना बंद, अब ये खेत में मेहनत करेगा, तभी
इसे पता लगेगा कि पढ़ाई लिखाई क्या होती है और पैसा क्या होता है, तभी ये पैसा उड़ाना बंद करेगा। ऐसे ही कुछ दिनों के बाद मेहनत करने के बाद हम देखते हैं कि रोहन भी बाद में बहुत मेहनत के साथ पढ़ाई करता है और अच्छा ऑफिसर बनता है। इधर रेशमा भी बहुत बड़ी ऑफिसर बन जाती है और अपने भाई की मदद करती है। Thank you for watching.